मैनपुरी में होने वाले उपचुनाव को लेकर BJP ने अपनी रणनीति और तेज कर दी है। पार्टी लगातार मंथन कर रही है कि मैनपुरी में डिंपल यादव के सामने किसे उम्मीदवार बनाया जाए। महामंत्री संगठन धर्मपाल सैनी जब मैनपुरी पहुंचे तो उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों के साथ बैठक की। माना जा रहा है कि मैनपुरी सीट पर BJP किसी शाक्य को उम्मीदवार बना सकती है और इसके पीछे वोटों का गणित है, क्योंकि मैनपुरी की लोकसभा सीट पर सबसे ज़्यादा यादव वोटर है और उसके बाद शाक्य वोटर वहां दूसरे नंबर पर आते हैं। इसीलिए BJP की रणनीति है कि वहां डिंपल यादव के सामने किसी शाक्य को चुनाव मैदान में उतारा जाए। 2019 में भी BJP ने शाक्य उम्मीदवार उतारा था और तब उम्मीदवार को चार लाख तीस हजार से ज़्यादा वोट भी मिले थे। सूत्रों की माने तो पार्टी के पैनल में वहां से जो नाम लखनऊ भेजे जाएंगे उनमें तीन प्रमुख नाम हो सकते हैं। एक नाम है प्रेम सिंह शाक्य का, जो 2019 का लोकसभा चुनाव लड़े थे मुलायम सिंह यादव के खिलाफ। दूसरा नाम है रघुराज सिंह शाक्य, जो शिवपाल यादव के करीबी बताए जाते हैं और विधानसभा चुनाव से पहले उन्होंने BJP ज्वाइन की थी। तीसरा नाम है ममतेश शाक्य का, जो 2017 में BJP के विधायक थे, हालांकि इस बार वो चुनाव नहीं जीत पाए, मैनपुरी के ही रहने वाले हैं। वहाँ जो जिला अध्यक्ष है BJP के प्रदीप चौहान, उनका भी नाम है। इन्हीं तीन चार नामों का पैनल जो है वो कहा जा रहा है कि वहाँ क्षेत्र से भेजा जाएगा। और जब कोर कमेटी की बैठक मुख्यमंत्री आवास पर होगी शनिवार को, तो इन्हीं नामों का जो पैनल आया होगा उसी पर चर्चा होगी और फिर उसी में से कुछ नामों को केंद्रीय चुनाव समिति को भेजा जाएगा और फिर केंद्रीय चुनाव समिति जो है वो उम्मीदवार के नाम की घोषणा करेगी। माना जा रहा है कि 14 नवंबर को BJP जो है वो अपने उम्मीदवार की घोषणा कर सकती है। कैमरा प्रमोद के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।